हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs and shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है Armed Forces Tribunal की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये job vacancy armed forces tribunal recruitment 2023, जिसे कि इक्यावन Private Secretary और LDC पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात करें तो ये आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी। वहीं जॉब लोकेशन आपका गुवाहाटी आसाम और लखनऊ उत्तर प्रदेश ही रहेगा। अगर बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो इसे कंप्लीटली ऑफलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर किए इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर करना न भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की। तो Principal Private Secretary के लिए छः vacancy है, Private Secretary के लिए और सेक्शन ऑफिसर या ट्रिब्यूनल ऑफिसर के लिए एक एक vacancy है, जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर के लिए दो vacancy है, असिस्टेंट या ट्रिब्यूनल मास्टर या स्टेनोग्राफर ग्रेड के लिए चार चार vacancy है, लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए एक vacancy है, स्टेनोग्राफर ग्रेड के लिए नौ vacancy है, वहीं लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि LDC के लिए दस vacancy है, जबकि डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सात vacancy है। वहीं अगर बात कर लेते हैं deputy registrar, LDC, UDC, tribunal officer या सेक्शन ऑफिसर, जूनियर अकाउंटेंट या फिर स्टाफ कार ड्राइवर की, तो इन सभी पोस्ट के लिए एक एक vacancy है। अगर बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो जिन कैंडिडेट से क्लास टेंथ यानी कि दसवीं कक्षा पास कर रखा है, क्लास ट्वेल्थ यानी कि बारहवीं कक्षा पास कर रखा है, या फिर डिप्लोमा या डिग्री कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो सेक्शन ऑफिसर या ट्रिब्यूनल ऑफिसर के लिए आपका डिग्री क्या होना आवश्यक है, वहीं असिस्टेंट पोस्ट के लिए भी आपका डिग्री क्या होना आवश्यक है। अगर लाइब्रेरी और इन्फॉर्मेशन असिस्टेंट की बात करें तो इसके लिए भी आपका डिग्री क्या होना आवश्यक है, जबकि स्टेनोग्राफर ग्रेड के लिए आपका क्लास ट्वेल्थ यानी कि बारहवीं कक्षा पास किया होना जरूरी है। वहीं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जिन कैंडिडेट से क्लास ट्वेल्थ या फिर डिप्लोमा कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर बात कर लेते हैं ट्रिब्यूनल ऑफिसर या सेक्शन ऑफिसर और जूनियर अकाउंटेंट की, तो इसके लिए जिन कैंडिडेट ने डिग्री कर रखा है यानी कि कोई से भी बैचलर्स डिग्री कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर स्टाफ कार ड्राइवर की बात करें तो इसके अलावा क्लास टेंथ यानी कि दसवीं कक्षा पास किया होना आवश्यक है। वहीं बाकी अदर पोस्ट के लिए ये एज पर नॉर्म्स ही रखी गई है। अगर पोस्ट वाइज सैलरी डिटेल्स की बात की जाए तो Principal Private Secretary के लिए आपको मिल जाएगी सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये से लेकर दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी, जबकि Private Secretary और सेक्शन ऑफिसर या ट्रिब्यूनल ऑफिसर के लिए आपको मिलेगी चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। अगर बात की जाए junior accounts officer, assistant, tribunal master, stenographer grade या फिर लाइब्रेरियन इन्फॉर्मेशन असिस्टेंट की, तो इसके लिए आपको मिल जाएगी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं स्टेनोग्राफर ग्रेड की बात करें तो इसके लिए आपको मिलेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी, जबकि LDC यानी कि लोअर डिवीजन क्लर्क और डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको मिल जाएगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं अगर बात की जाए डिप्टी रजिस्ट्रार, LDC और यूडीसी पोस्ट की, तो इसके लिए आपको मिलेगी सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये से लेकर दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं ट्रिब्यूनल ऑफिसर, सेक्शन ऑफिसर के लिए आपको मिल जाएगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी, जबकि जूनियर अकाउंटेंट के लिए आपको मिलेगी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं स्टाफ कार ड्राइवर के लिए आपको मिल जाएगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी।
अगर एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात की जाए तो जिन कैंडिडेट्स की आयु छप्पन वर्ष या उससे कम है इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस से पहले तक वो सारे कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। वहीं एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जबकि सिलेक्शन प्रोसेस केवल रिटन टेस्ट और इंटरव्यू पे बेस्ड होगी। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया पाँच जून दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो जाएगी, जो कि दस अगस्त दो हज़ार तेईस तक चलेगी। वहीं अगर post wise last date details की बात करें तो इसे आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से स्क्रीन पर चेक कर सकते हो। साथ ही इस vacancy से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप Official Notification भी डाउनलोड कर सकते हो और अपने एप्लीकेशन फॉर्म को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।